बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आपने कल जो कल टॉपिक पढ़ा था, जो हमने डिस्कस किया था कि what is the correlation and correlation क्या है, पॉजिटिव कोरिलेशंस क्या है, नेगेटिव कोरिलेशंस क्या है एंड नो कोरिलेशन मीन क्या है। अब स्टूडेंट, आज जो हमारा टॉपिक है, बिकॉज आपने इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, तो जब तक आपको फार्मूलाज नहीं आएंगे, बेशक आपकी जितनी अच्छी थ्योरी जो है वो क्लियर हो, अगर आपको अच्छे तरीके से फार्मूलाज नहीं आते हैं तो आप अपना क्वेश्चन जो है वो सॉल्व नहीं कर सकते। तो सैम्पल कोरिलेशन कोफिशिएंट हमारे पास क्या है? अच्छा, अब इसमें ना जो हमारे पास डिफरेंट फार्मूलाज हैं वो यूज़ हो रहे होते हैं। आर जो है ना वो शो कर रहे हैं कोरिलेशन कोफिशिएंट को, ठीक है। अब आपने सिचुएशंस देखनी है कि आपको क्वेश्चन में कैसी सिचुएशंस गिवन है और वहाँ आप डिफरेंट फार्मूलाज जो है अप्लाई कर सकते हो। समटाइम्स आपको आ, कुछ प्रूफ करने के लिए दे दिया जाता है। अब स्टूडेंट, मैं आपके साथ आज वो फार्मूलाज डिस्कस करूँगी जो कि आप अपने कोरिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहला क्वेश्चन तो आप फार्मूला तो आप देख रहे हो जो कि small S X Y, S X and X Y. अब एस हमारे पास क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन है। स्टैंडर्ड डेविएशन का आपको फार्मूला आता है, तो वो अगर मेजॉरिटी आपको क्या होता है कि आपको फुल क्वेश्चंस जो है, मैं आपको साथ साथ सिचुएशन बताती जा रही हूँ कि फुल क्वेश्चन आपको गिवन होता है और वहाँ पे आपको बता दिया जाता है कि जो एस एक्स वाई है उसकी वैल्यू आपके पास टू है, एस एक्स की वैल्यू वन है, एक्स एस वाई की वैल्यू टू है, या फॉर एग्जांपल कोई भी है। अब जब आपको वैल्यूज़ गिवन दे दी जाती है ना तो आपने सिंपल फार्मूलाज में पुट करनी है, फिर आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, लेंथी काम नहीं है और ये इतने मार्क्स का फिर क्वेश्चन भी नहीं होगा। लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए बिकॉज पेपर में आपके लिए एक एक दो दो नंबर भी मायने रखते हैं। अब क्या है कि ये भी फार्मूला आ गया हमारे पास जो कि अभी मैं आपको शो करवा रही हूँ। फिर समटाइम्स आप ये फार्मूला भी लगा सकते हो, अगर आपने ये फार्मूला भी अप्लाई किया है answer will be remain the same, ठीक है, वो आपका चेंज नहीं होगा आंसर। अगर आपने फार्मूला डिफरेंट अप्लाई करें, सिर्फ आपने अपने क्वेश्चन में सिचुएशंस देखनी है कि किस सिचुएशन के हिसाब से आपका कौन सा फार्मूला सूटेबल होगा। अच्छा, ये भी हमारे पास क्या है, कोरिलेशन का फार्मूला है, ये भी आप अप्लाई कर सकते हो। समटाइम्स uh, मैं जब पेपर चेक कर रही होती हूँ तो ये वाला फार्मूला अप्लाई किया होता है, समटाइम्स आपने ये अप्लाई किया होता है, आंसर विल बी सेम। मैं आपको अगेन अगेन कह रही हूँ, सिर्फ आपको जो फार्मूला इजी लग रहा है आप वो फार्मूला अप्लाई कर दो। अगर आपको एक्स बार भी डायरेक्ट दिया गया है, एन भी गिवन है, वाई बार भी गिवन है, तो आपकी चॉइस है, आप इन दोनों फार्मूलाज में से कोई भी फार्मूला जो है वो अप्लाई कर सकते हो कोरिलेशंस के लिए। इसी तरह ये ये फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा होता है एंड ये वाला फार्मूला, ये दो फार्मूले वो हैं जो आपके पेपर में भी बहुत ज़्यादा स्टूडेंट यूज़ कर रहे होते हैं और वैसे भी एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चंस आ रहे होते हैं और जितने मैं भी चेक करती हूँ तो ये दो फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। अब स्टूडेंट ये जो फार्मूलाज हैं ना, ये आपने खुद याद करनी है और याद करने का तरीका मैं आपको बताती चलूँ कि फार्मूला आपने गौर से देखना है। ये देखिए उसी में से फार्मूले, ये बार बार सिचुएशन कुछ ये जो इक्वेशंस है ना उसी को सॉल्व कर करके ये हुआ। अब ये आप देखो ये एस एक्स वाई था ना, इसी को ओपन किया तो हमारे पास ये आगे जिस तरह हम करते हैं ये एक्स एक्स आपको पता है कि एस हमारे पास किसकी इक्वल होता है, summation of x minus x bar divided by n की इक्वल होता है ना। तो यहाँ एक्स है, अगर हम इसी का स्क्वायर ले लेते हैं तो यहाँ स्क्वायर आ जाएगा, ये स्क्वायर आ जाएगा इस पर फुल, ठीक है। तो उन्होंने यही यहाँ पे किया हुआ है कि ये आप देखें ये एस एक्स की लिखा हुआ है, उन्होंने एक्स वाई का लिखा हुआ है। यहाँ पे फिर उन्होंने मज़ीद इनको जो सॉल्व किया है एन एन से कैंसिल आउट हो गए हैं, ठीक है। तो जब कैंसिल आउट हो गए हैं तो फिर आपके पास वैल्यू आ गई है ये वाली, आप देख लें। और इसी को मज़ीद अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी और इसको मज़ीद सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगी। ये फार्मूलाज हैं जो कि आपने माइंड में रखनी है और ये तमाम के तमाम किसके हैं, Correlation के। अच्छा, बहुत सारी वीडियोस में मुझसे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि मैम आप कोरिलेशंस के डिफरेंट फार्मूलाज जो हैं वो यूज हमें बता दें, हम वो याद कर लेंगे। याद करने का तरीका ये है कि स्टूडेंट अगर आपको एक फार्मूला आता है, आप जब बार बार एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करोगे, एग्जाम्पल्स के करोगे, तो आपको फार्मूलाज जो हैं वो याद हो जानी है। लेकिन बेसिकली ये जो एक एंड दो मैंने मेंशन किए, ये दो फार्मूलाज आप अच्छे तरीके से याद कर लें। अगर कोरिलेशंस का आता है क्वेश्चन तो आप इन दो फार्मूलाज में से कोई भी अप्लाई कर सकते हो जो आपको मेथड इजी लगता है। बाकी तैयारी सब की आपने करनी है, हो सकता है पेपर में किसी भी किस्म का आ सकता है, लेकिन ये दो फार्मूलाज ऐसे हैं जो कि फॉर एवर हैं, ठीक है, कि आपको कोई भी क्वेश्चन आ रहा है Correlation का और उन्होंने फार्मूला अगर नहीं मेंशन किया, सिंपल आपको कैलकुलेशन दी हुई है, वैल्यूज दी हुई हैं, तो आप सिंपल कैलकुलेशन जो आपने करनी है वो इन दो फार्मूलाज में किसी को भी चूज़ करके कर सकते हो। इसी तरह समटाइम्स क्या होता है, प्रॉपर्टीज़ भी मैं आपको साथ पढ़ाती हूँ, लेकिन आपके पास आ जाता है कि आपने ये प्रूफ करना है कि जो आपके पास Correlation है इज़ अ सिमेट्रिकल और नॉट। तो सिमेट्रिकल अगर कह दिया जाता है तो आपने फिर ये दोनों तरीके से प्रूव करके दिखाना है। जो अगर आर एक्स वाई आपको दिया गया है ना कि आप सॉल्व करें तो उसका जो आंसर आ रहा है तो आप लिख सकते हो कि हमारे पास जो एक प्रॉपर्टी है, हम कहते हैं कि जो आर है वो सिमेट्रिकल है with respect to variable x and y. तो अगर R x y for example zero five point zero point five की इक्वल है तो R Y x y x भी जीरो पॉइंट फाइव की इक्वल होगा। ये आपने मेंशन करना है, it's a property of the first correlation coefficient. Second property हमारे पास क्या आ जाती है कि R is the covariance of values of two variable x and y measured in standard units, covariance कहलाता है ये हमारे पास आगे। Change of origin and scale क्या होता है कि आपके पास जब आप देखिए चेंज ऑफ ओरिजिन स्केल किस स्केल किसी में भी आप कर रहे हो ना, तो आप शॉर्ट मेथड यूज़ करते हो, यू का मेथड यूज़ कर रहे हो तो डी का कर रहे हो, उससे क्या होता है कि आपके आंसर पे इफेक्ट नहीं पड़ता, आंसर आपका वही रहेगा, ठीक है। आपकी वैल्यूज़ जो है, सिर्फ ये होता है कि जो आपकी ग्रेटेस्ट वैल्यू होती है ना वो आपके पास क्या हो जाती है, स्मॉल वैल्यूज़ में कन्वर्ट हो जाती है, और इनकी जो लिमिट्स है ना वो आपके पास होती है minus one to positive one के आर जो है वो लाई करता है माइनस वन पॉजिटिव वन, इससे ज़्यादा आंसर नहीं आएगा। अगर आपका इससे ज़्यादा आंसर आ रहे हैं इट्स मीन कि आप कहीं ना कहीं मिस्टेक कर रहे हो और आपको अपना जो क्वेश्चन है वो रीचेक करना चाहिए। आपका आंसर माइनस वन और वन के दरमियान आना चाहिए, ये इसकी रेंज है। फिर स्टूडेंट समटाइम्स आपके पास आपको बी गिवन दे जाता है, हम कहते हैं ना geometric mean of the two regression coefficient is the equals to correlation coefficient. तो समटाइम्स आप पेपर अपने देखोगे, आप सॉल्व करोगे, आपके पास एग्जाम्पल भी होंगे, आपको B Y X and B X Y की ये दे दी जाती है वैल्यूज़ और आपको कहा जाता है जी आप Correlation फाइंड करें। तो अगर इस तरह की कोई सिचुएशन है कि जहां उन्होंने स्लोप्स दो दे दी गई हैं और वो आपको कह रहे हैं कि आपने regression फाइंड करना है, तो स्टूडेंट वहाँ पे आपने ये फार्मूला यूज़ करना है, plus minus under root B Y X multiply by B X Y, इनकी वैल्यूज़ को लिखना है और उसको मल्टीप्लाई करना है। फॉर एग्जांपल इसकी वैल्यू आपको जीरो पॉइंट फाइव गिवन थी, इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री गिवन थी, आप फाइंड करोगे तो जो आपके पास वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट वन फाइव वो आपके पास क्या होगा, आर होगी। या आपने कैलकुलेशन जो है वो खुद करनी है। देन लास्ट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है, सिक्स, हम कहते हैं R is zero when one of the variable is constant. अगर एक भी वेरिएबल उसमें से कांस्टेंट है तो जो Correlation है वो क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। तो ये हमारे पास बड़ी ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ थी, साथ में हमने फार्मूलाज डिस्कस किए हैं। अब हमने फार्मूला तो स्टूडेंट डिस्कस कर लिया, अब इनको अप्लाई किस तरीके से करना है ये इंशाल्लाह मैं आपके साथ नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूँगी। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।